Hello friends, welcome back to my YouTube channel. मैं Dr. Parwej khan. दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक बहुत ही महत्वपूर्ण बीमारी के बारे में जो बहुत ही कॉमन है और अधिकांश लोगों को इस बीमारी के बारे में बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है, उनमें नॉलेज का कमी है। तो ये जो टॉपिक है ये है Fatty Liver के बारे में। तो आज हम इसी Fatty Liver के बारे में आपसे डिस्कस करेंगे। तो जो Fatty Liver है, ये Fatty Liver एक मेडिकल कंडीशन है जिसमें लीवर में धीरे धीरे करके चर्बी जमा होने लगता है। अधिकतर लोगों को लगता है कि अगर उनका लीवर फैटी है तो पेट की जो सारी की सारी समस्या है, भले ही वो डाइजेशन से हो चाहे वो गैस से हो, ये, ये सब इसी बीमारी के कारण होता है। परंतु ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Fatty Liver के जो प्रमुख कारण होते हैं उसमें एक तो शराब का लेना, इसके अलावा कुछ मेडिसिन होती है उनसे भी लीवर में फैट जमा हो सकता है। इसके अलावा हेपेटाइटिस बी, हेपेटाइटिस सी नामक जो भी जीवाणु संक्रमण है जो लीवर को क्षति पहुंचाते हैं, उनसे भी लीवर में फैट यानी चर्बी या वसा जमा हो सकता है। आज के दौर में एक नया कारण Fatty Liver का उभर कर सामने आ रहा है जो कि हमारा लाइफस्टाइल से संबंधित है और लाइफस्टाइल से ही संबंधित जो बीमारियां होती है जैसे कि हाइपरटेंशन, शुगर, मोटापा या ब्लड में हाई कोलेस्ट्रॉल के कारण भी देखा गया है कि जो ब्लड का जो कोलेस्ट्रॉल है वो धीरे धीरे करके लीवर में जमा होते जाता है और Fatty Liver का कारण होता है। इस बीमारी को हम non alcoholic fatty liver disease कहते हैं, शॉर्ट में हम इसे NAFLD कहते हैं। शराब से होने वाली Fatty Liver की जो बीमारी होती है उसे हम अल्कोहलिक Fatty Liver Disease कहते हैं। तो दोनों के कारण अलग अलग होते हैं, बट जो बीमारी का इफेक्ट देखा गया है वो करीब करीब एक जैसे ही होता है। अगला क्वेश्चन यह उठता है कि ये जो Fatty Liver है ये क्या ये बॉडी के लिए हार्मफुल है? तो ये देखा गया है कि लगभग अधिकांश पेशेंट्स में Fatty Liver कोई नुकसान नहीं करता, बट कुछ 15-20% पेशेंट में जिनको Fatty Liver है उसमें जो ये फैट है जो कोशिकाओं में जमा है वो लीवर के सेल्स में स्वेलिंग करता है, उसमें इन्फ्लेमेशन करता है, जिनको हम नैस की अवस्था कहते हैं, यानी नॉन अल्कोहलिक स्टेटोहेपेटाइटिस। तो ये जो नैस है इसके कुछ परसेंट मरीजों में जो बीमारी है वो आगे बढ़ सकती है। जो प्लेन स्टेटोसिस है जिसे हम सिंपल स्टेटोसिस कहते हैं, जिसमें लीवर की कोशिकाओं में इन्फ्लेमेशन नहीं होती, उसमें बिल्कुल भी सालों साल तक नुकसान नहीं पहुंचता। बट जो नैस की अवस्था है जिसमें सेल्स में सूजन होती है उसमें धीरे धीरे करके लीवर डैमेज हो सकता है। धीरे धीरे जब लीवर में सूजन आती है तो रेशे पड़ते हैं जिसे हम स्कैरिंग कहते हैं, और करीब 15 से 20 साल में पूरा का पूरा स्कार हो जाता है और फिर कभी-कभी लीवर फेल भी करता है। इवन यह स्थिति आ जाती है कि पेशेंट की लीवर ट्रांसप्लांट करने की भी ज़रूरत पड़ती है। परंतु अच्छी बात यह है कि ऐसा बहुत ही कम लोगों में, सिर्फ 1% लोग हैं जो इस स्टेज तक पहुंचती है।
जैसा मैंने कहा कि यह बीमारी बहुत ही ज़्यादा कॉमन है, तो अगर हम जनरल पॉपुलेशन की बात करें तो उसमें करीब 30% लोगों में ये NAFLD की बीमारी यानी नो जो non alcoholic fatty liver disease है यह हो सकता है। और कुछ लोगों में जो मोटे हैं, जिनको ब्लड प्रेशर की शिकायत है, जिनको हाई कोलेस्ट्रॉल है, जिनको डायबिटीज़ है, ऐसे लोगों में लगभग 60% लोगों में Fatty Liver हो सकता है। अगर हम इसके Symptoms की बात करें तो शुरुआती स्टेज में इसके कोई लक्षण नहीं होता है, परंतु यह देखा गया है कि कुछ करीब 10-15% लोगों में जो हमारी पेट का राइट साइड का जो अपर पार्ट्स है वह थोड़ा सा ड्राइडिंग सेंसेशन या थोड़ा सा भारीपन लग सकता है। इसके अलावा अन्य कोई लक्षण जो बहुत ही लेट स्टेज में आते हैं जब लिवर फेल हो चुका होता है। इसलिए ज़रूरी है कि हम टेस्ट के द्वारा इसकी शुरुआती स्टेज में ही इस बीमारी को पकड़ सके, जिसे कि उसका समय रहते Treatment किया जा सके। आजकल जो हेल्थ चेकअप हो रहा है, कंप्लीट बॉडी चेकअप का जो ट्रेंड चल रहा है, उसमें आमतौर पर अल्ट्रासाउंड जो होता है उसी में Fatty Liver पकड़ में आता है। या फिर हम किसी और कारण से, जैसे कि किडनी का कोई डिजीज है उसके कारण अल्ट्रासाउंड करा रहे हैं तो भी लीवर में Fatty Liver पकड़ में आ सकता है। यहाँ पर जब हमें पता चलता है कि किसी मरीज को Fatty Liver है तो हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि क्या ये प्लेन स्टेटोसिस है या फिर नैस की अवस्था है, क्योंकि हमने अभी जो बात की कि नैस की जो अवस्था में लीवर की बीमारी है ये आगे बढ़ सकती है, तो हम टेस्ट के द्वारा ये पता लगाते हैं कि ये नैस है या Non-Alcoholic स्टेटोसिस के ही बीमारी है। ये जो टेस्ट हम करते हैं इनमें जो मेन टेस्ट है वो हम ब्लड से टेस्ट करते हैं, जैसे कि S G O T, S G P T या complete blood liver function test, और एक विशेष प्रकार का सोनोग्राफी जिसे हम फाइब्रोस्कैन कहते हैं। तो जो रेशे पड़ते हैं अर्ली अर्ली स्कैरिंग जो लीवर में होती है उसको भी ये पकड़ सकता है। अब अगर हमें पता चल सक गया है कि ये नैस का बीमारी है या थोड़ा बहुत स्कैरिंग भी हो रही है, तो क्या इसका Treatment मुमकिन है? जी हाँ, इसका Treatment बिल्कुल मुमकिन है। ये हमें पता है कि लाइफ स्टाइल से रिलेटेड संबंधित बीमारी है, तो जो बीमारियाँ इसको कॉज कर रही है अगर हम उसको अच्छे से नियंत्रण करें, जैसे कि मोटापे को कम करें, बीपी कंट्रोल हो, शुगर बिल्कुल नॉर्मल रहे और ब्लड कोलेस्ट्रॉल के मात्रा अगर कंट्रोल रहे तो ये बीमारी को प्रिवेंट भी कर सकते हैं और जिनको यह बीमारी आगे बढ़ चुकी है उसे हम रिवर भी कर सकते हैं। साइंस ऐसा मानती है कि अगर हमारा वजन को हम 5 से 10% तक अगर कम कर सके तो यह बीमारी काफ़ी हद तक कंट्रोल की जा सकती है। हेल्दी लाइफ स्टाइल का मतलब है कि हमें करीब कम से कम 30 मिनट का डेली एक ब्रीफ वॉकिंग, मतलब तेज़ी से प्रतिदिन टहलना चाहिए। खाने पीने में हमें बदलाव लाना चाहिए, जैसे कि हमें ज़्यादा तली हुई चीज़ें या मिठाई को हमें कम करना चाहिए। बोले तो लगभग 30% कैलोरीज का रिडक्शन हमें करना होगा, जिससे हम लीवर की बीमारियों से बच सके।
तो एट लास्ट मैं यही कहना चाहूँगा कि क्योंकि ये लाइफस्टाइल से रिलेटेड बीमारी है, तो अगर हम सारी बीमारियों को कंट्रोल करें, एक अच्छी लाइफस्टाइल को अपनाएं, तो इस बीमारी से बचा भी जा सकता है। और अगर किसी को यह बीमारी हो गई है तो उसका भी इलाज इससे संभव है। कुछ दवाएं ज़रूर है परंतु उस उतनी कारगर नहीं है और उनका सेवन हमेशा डॉक्टरों की सलाह से लेना चाहिए। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आज का यह वीडियो आपको बहुत ही इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर इन्फॉर्मेटिव था तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE नहीं किए हैं तो प्लीज़ अभी SUBSCRIBE कर दीजिए, ताकि आगे कभी भी हेल्थ से रिलेटेड वीडियोज इस चैनल पर शेयर करूँ तो आपके पास तुरंत इसका नोटिफिकेशन चले जाए। Thank you very much.